सभी मित्रों को नमस्कार। 500 yatra चैनल पर आपका स्वागत। आज हम पढ़ेंगे असहयोग आंदोलन एक तरह का प्रतिरोध कैसे था, चर्चा कीजिए। प्रश्न इंपॉर्टेंट है, इसमें असहयोग आंदोलन के बारे में काफ़ी कुछ स्पष्ट हो जाएगा। उत्तर इस प्रकार है, निम्न कारणों से असहयोग एक तरह का प्रतिरोध आंदोलन था या असहयोग आंदोलन एक तरह का प्रतिरोध था। पहला, गांधी जी द्वारा शुरू किया गया असहयोग आंदोलन ब्रिटिश सरकार द्वारा थोपे गए रोलेट एक्ट जैसे कठोर कानून को वापस लेने हेतु जनता के आक्रोश को प्रकट करने का लोकप्रिय माध्यम था। देखो, रोलेट एक्ट एक आता है जिसे बिना अपील, बिना दलील का कानून कहा जाता है, जिससे किसी को भी शक के आधार पर अरेस्ट कर लिया जाता है। इसी के बाद जलियांवाला बाग हत्याकांड होता है 1919 में, और उसके बाद गांधी जी तय करते हैं कि एक आंदोलन चलाया जाएगा अंग्रेज ब्रिटिश सरकार के खिलाफ, जो असहयोग होगा, जिसमें हम सहयोग नहीं करेंगे। तो ये बताना कि प्रतिरोध कैसे था। सबसे पहला तो ये कि ये जो शुरू किया गया था वो रोलेट एक्ट जैसे कठोर कानून को वापस लेने हेतु किया गया था, इसलिए ये प्रतिरोध था, पहले बिंदु से स्पष्ट हो जाता है। दूसरा, असहयोग आंदोलन एक प्रतिरोध आंदोलन था क्योंकि देश के राष्ट्रीय नेता उन ब्रिटिश अधिकारियों को दंडित करवाना चाहते थे दंडित करवाना चाहते थे जिन्होंने जलियांवाला बाग में निर्देश निर्दोष लोगों की हत्या करवाई। इसी के बाद जलियांवाला बाग हत्याकांड हो जाता है, जहाँ जनरल डायर ने एक गेट था केवल जलियांवाला बाग में, और वहाँ पब्लिक इकट्ठा हो रखी थी और वहाँ गोलियाँ चलवाई। उसके बारे में अलग से एक प्रश्न बना दूँगा मैं, सबको पता है। तो इसलिए ये एक विरोध था, प्रतिरोध था, क्योंकि सभी चाहते थे नेता कि उन लोगों को कड़ी से कड़ी सजा मिले। तीसरा, यह आंदोलन इसलिए भी प्रतिरोध आंदोलन था क्योंकि यह खिलाफत आंदोलन के साथ सहयोग करके दो प्रमुख धार्मिक समुदाय हिंदू और मुसलमानों को साथ लेकर जनता के असहयोग को प्रकट करने का एक माध्यम बन गया। देखो, खिलाफत आंदोलन और असहयोग आंदोलन दोनों साथ साथ चले। जो टर्की में खलीफा थे, मुस्लिम खलीफा, उनका अपमान किया गया ब्रिटिश साम्राज्य द्वारा, क्योंकि वहाँ पर उनका शासन था, और इससे भारतीय मुस्लिम समुदाय को गहरा आघात पहुँचा, और आघात पहुँचने के कारण मुसलमानों ने खिलाफत आंदोलन चलाया और हिंदुओं ने एक तरीके से असहयोग आंदोलन, और दोनों साथ साथ चले। तो इसलिए भी प्रतिरोध आंदोलन था, क्योंकि इसमें सभी हिंदू और मुसलमान दोनों ने असहयोग प्रकट किया, किससे? ब्रिटिश शासन से, कि हम ब्रिटिश शासन को नहीं चाहते हैं। अगला बिंदु चार, यह इसलिए भी प्रतिरोध आंदोलन था कि विदेशी शिक्षा संस्थाओं, देखो जितनी भी विदेशी थे, अंग्रेजों द्वारा चलाए गए संस्थान थे, सबका बहिष्कार किया गया। उसके बारे में थोड़ा सा यहाँ स्पष्ट हो जाएगा। यह इसलिए भी प्रतिरोध आंदोलन था, विदेशी शिक्षा संस्थाओं, सरकारी विद्यालयों, देखो सब सरकारी की बात आएगी, विद्यार्थियों व शिक्षकों से आह्वान किया गया कि विभिन्न स्थानों पर राष्ट्रवादी लोगों द्वारा बनाई गई राष्ट्रीय शिक्षा संस्थाओं में ही विद्यार्थियों को पढ़ने के लिए भेजा जाए व शिक्षकों को अध्ययन करने के लिए प्रोत्साहित किया जाए। देखो, कुल मिला के है कि ब्रिटिश शासन द्वारा जितने भी विद्यालय चलाए जा रहे हैं, जितने संस्थाएँ चलाई जा रही है, उनका विरोध किया जाए, न उनमें पढ़ाने जाया जाए, न वहाँ बच्चों को पढ़ने जाया जाए। ये भी इसलिए प्रतिरोध था। देखो, एक तरीके से विरोध किया जा रहा है, कुल मिला के सहयोग नहीं करना है ब्रिटिश साम्राज्य को कैसे भी करके, इसलिए आंदोलन का नाम दिया गया असहयोग आंदोलन। अगला बिंदु है, इस आंदोलन का प्रभाव अनेक कस्बों और शहरों में कार्यरत श्रमिकों ने कार्य करने से मना कर दिया। देखो, इस आंदोलन का ही प्रभाव था कि जितने भी श्रमिक थे कस्बों और शहरों में कार्यरत, वे ब्रिटिश साम्राज्य के लिए उन्होंने कार्य करने से मना कर दिया। उन्होंने कहा हम ब्रिटिश का कोई भी काम नहीं करेंगे। देखो, सारे के सारे जो कर्मचारी थे वो हड़ताल पर चले गए। अरे, एक अनुमान के अनुसार ऐसा माना गया है कि जब ये आंदोलन शुरू हुआ 1921 में तीन सौ छियानवे हड़तालें हुई, लगभग छः लाख से अधिक श्रमिक उसमें शामिल हुए। और ये सारी हड़तालें वो हड़तालें थी जो ब्रिटिश कार्य के विरोध में की जा रही थी, ब्रिटिश साम्राज्य के विरोध में की जा रही थी। बिंदु नंबर छः, भारतीय नेताओं ने आम जनता व वकीलों से सरकारी अदालतों का बहिष्कार करने के लिए कहा। देखो, सरकार का हर जगह बहिष्कार होगा, सहयोग बिल्कुल नहीं किया जाएगा। तो भारतीय नेताओं ने आम जनता से ये कहा कि आप, वो वकीलों से भी कहा, वकीलों ने बहुत साथ दिया है आंदोलन में, वकीलों से कहा कि आप सरकारी अदालतों का बहिष्कार करें। और गांधी जी के आह्वान पर वकीलों ने अदालत जाने से मना भी कर दिया। बहुत सारे लोगों ने अदालतों का बहिष्कार किया। उसके बाद सातवां है, देश के ग्रामीण क्षेत्रों में भी अपने अपने ढंग से किसानों व जनजातीय लोगों ने अंग्रेजों का विरोध किया। देखो, किसान और जनजातीय लोग जैसे विरोध कर सकते थे, उन्होंने भी विरोध किया। देखो, हर तरीके से प्रतिरोध हो रहा है इसमें। आठवां, कुमाऊं के किसानों ने अंग्रेज अधिकारियों का सामान ढोने से मना कर दिया। देखो, एक कुली बेगार प्रथा चलती थी, उसे जिस गांव से अंग्रेज गुजरते थे उस गांव के लोगों को उनका सामान अगले गांव तक छोड़ के आना पड़ता था और उनकी डोली को भी उठा के लेके चलना पड़ता था, वो पैदल नहीं चला करते थे। तो अंग्रेज अधिकारियों का सामान ढोने से उन्होंने मना कर दिया। अवध के किसानों ने लगान नहीं चुका, ये भी यानी विरोध करेंगे हम, लगान लगा दिया आपने, हम नहीं देंगे। अंग्रेजों की वो आंध्र प्रदेश की जनजातियों ने वन कानूनों की खिलाफत करना प्रारंभ कर दिया। देखो, अंग्रेजों ने स्ट्रिक्टली जहाँ पर वन थे उन पर कब्जा कर लिया था मैक्सिमम जगह, और वन कानून उन्होंने लागू कर दिए थे कि हमारे सिवा हमारे सिवाय कोई लकड़ी नहीं काट सकता, बाकी काट सक अंग्रेज कुछ भी कर सकते थे, लेकिन आम पब्लिकों के लिए जिनके वन है, जो लोग रह रहे हैं, उनके लिए ही कानून इम्प्लीमेंट कर दिए थे, तो उन्होंने भी उनकी खिलाफत करना प्रारंभ कर दिया जाए। इन सब देखो, इसके अलावा भी बहुत सारे बहिष्कार हुए हैं। शराब की दुकानों के सामने धरने दिए गए हैं, सरकारी संस्थानों का सबका बहिष्कार किया गया है, विदेशी कपड़ों का बहिष्कार किया गया है, ये भी सब इसमें हुआ है, लेकिन ज़्यादा बड़ा हो जाएगा इसलिए नहीं करा रहे हैं। अतः कहा जा सकता है कि असहयोग आंदोलन एक तरह का प्रतिरोध आंदोलन था। फिलहाल अगला प्रश्न बाद में करेंगे। धन्यवाद।